RoshanOS Lite Pentium 4 256 MB RAM पर चल सकता है। जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना। मैं हूं आमिर शहजाद, अटक शहर, पाकिस्तान से, आपके लिए RoshanOS 2 के रिव्यू के साथ। तो रिव्यू के हम स्टार्ट करते हैं और ये रिव्यू इंशाअल्लाह ताला तफसीलन होगा कि किस तरह हम RoshanOS Lite को Pentium 4 या उससे अपग्रेड सिस्टम पर चला सकते हैं और RAM अगर 256 है उस पर या अगर ज़्यादा RAM है तो उस पर कैसे चला सकते हैं। तो जब आप बूटेबल यूएसबी बना चुकेंगे, आईएसओ आप डाउनलोड करेंगे, उसे आप बूटेबल यूएसबी बनाएंगे, वो चीज़ें हम डॉक्यूमेंटेशन इस वेलकम डॉक्यूमेंटेशन के अंदर मेंशन है। तो उसके बाद आप जब ऑन करेंगे तो आपके सामने ये डेस्कटॉप आपके सामने आएगा। तो इस डेस्कटॉप को आप अगर कंपेयर करें जो आपका एग्जिस्टिंग सिस्टम है, विंडोज़ गालिबन आपके पास इंस्टॉल होगी, तो उसमें जो इंटरफेस एलिमेंट्स हैं वो ऑलमोस्ट ऐसे ही हैं। डेस्कटॉप आपके सामने होता है और टास्क बार होती है, स्टार्ट मेन्यू यहाँ पे होता है। तो स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करें तो आपको मज़ीद एप्लीकेशन, सेटिंग्स, मुख्तलिफ़ चीज़ें कर सकते हैं। तो अगर तो आपके पास जो कंप्यूटर है वो RAM उसकी 1 GB है या 2 GB है, तो ये RoshanOS Lite उस सिस्टम पे चलाने के लिए बहुत ज़बरदस्त है। और अगर आपके पास Pentium 4 है या Core 2 Duo है तो इन सिस्टम्स के लिए ये ज़बरदस्त है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसको मैंने इनिशियली बूट जब किया है तो यहाँ पे ये राइट साइड पे शो कर रहा है कि ये सिर्फ 250 MB RAM use कर रहा है और इसको जो एलोकेट RAM हुई हुई है वो 2 GB RAM है। तो 2 GB RAM में से ये सिर्फ 151 MB use कर रहा है। तो ये इसकी इनिशियल स्टेज पे होती है। वैसे तो मैंने शुरू में ये कहा है कि इस, इसे 256 MB RAM चाहिए, तो वो एज ए जनरल एक रिक्वायरमेंट है, क्योंकि हम अमूमन साथ में और चीज़ें भी हम software चलाते हैं, video अगर हमने प्ले करनी है या ब्राउज़र को यूज़ करना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ आइकन्स यहाँ पे नज़र हमें आ रहे हैं। तो इसमें हम इन चीज़ों को एक्सप्लोर करेंगे। तो यहाँ पर इसको अभी तक मैंने इंस्टॉलेशन नहीं की है, तो आपको डेस्कटॉप के ऊपर ये आइकन नज़र आ रहा है, install RoshanOS Lite on your hard disk. तो इसे हम इंशाअल्लाह ताला इंस्टॉल करेंगे, फिर साथ में इंस्टॉलेशन जब स्टार्ट हो जाएगी तो उसके साथ फिर हम इसको रिव्यू भी करेंगे।
तो यहाँ पर इंस्टॉलेशन हम स्टार्ट करते हैं और फिर साथ साथ हम इसको रिव्यू करेंगे। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि इंस्टॉलेशन से पहले ये वेलकम डॉक्यूमेंट आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही है, तो इसको हम थोड़ा सा साथ में फॉलो अप करते हैं। इसमें हमने बेसिक थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराया है और वेलकम किया है। डेस्कटॉप की जो स्क्रीन है वो हमने यहाँ पे स्क्रीनशॉट शो किया है। तो यहाँ पर मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं टेबल ऑफ कंटेंट में, इसमें हम इसको गो थ्रू करते हैं और यहाँ पे हम इंस्टॉलेशन को फिर हम शुरू कर देंगे। तो एक तो चीज़ नोट करने वाली ये है कि इसमें यूज़र नेम जो operating system का है वो है RoshanTech और जो पासवर्ड है वो मेरी वेबसाइट है eSite.pk, ये सब लोअर केस में ही है। तो आपने यकीनन यूएसबी बूटेबल आपने बनाई होगी या बनानी चाहिए, या फिर आप डीवीडी भी बूटेबल बना सकते हैं। तो पहले तो आपने डाउनलोड की है मेरी साइट से या ये ऑफिशियल जो जहाँ पे अपलोड हमने की हुई है सोर्स फोर्ज पर। तो रफस एक software है विंडोज़ में जो कि यूएसबीज़ बनाने के लिए बहुत अच्छा है। तो इसे मैंने टेस्ट किया है विंडोज़ 10 के अंदर और इसमें एक उसका आईएसओ मोड था, उसके साथ ये बिल्कुल सही यूएसबी बूटेबल बनी है। और इसके अलावा इसी software को एक इसमें डीडी इमेज मोड भी था, तो ये चीज़ मैंने विंडोज़ 7 पे चेक की है कि ये उस पर सही प्रॉपर वर्किंग कर रही है और उम्मीद है कि ये Windows XP में भी ऐसे ही वर्किंग कर रही होगी। तो इसके अलावा जो मैंने बूटेबल यूएसबी बनाई है वो एचआर सॉफ्ट इसमें वेंटॉय के अंदर बनाई है और ये वेंटॉय और एचआर software जो हैं ये दोनों ये क्रॉस प्लेटफॉर्म सॉफ्टवेयर्स हैं, यानी आप इसको विंडोज़ में भी यूज़ कर सकते हैं, मैक में भी और Linux में भी। तो आपने बूटेबल यूएसबी या डीवीडी बना ली, इसको बूट किया, यहाँ पे हमने प्रोसेस मेंशन किया हुआ है, जो भी आपकी बूट की की है वो प्रेस की और यूएसबी उससे पहले लगानी है और उससे भी पहले कंप्यूटर अगर ऑन था, आप विंडोज़ के अंदर थे तो आपको शट डाउन करना चाहिए। तो बहरहाल हम इसमें इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है सीधा हम इस पे आते हैं। तो आपने करना यही है कि डेस्कटॉप पे ये आइकन बना हुआ है उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो ये हम इस आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं और फिर ये इसके इनिशियल ये स्क्रीन आएगी और इसको हमने रीड करें। आप लेफ़्ट साइड पे यहाँ पे स्टेटस आपका उसके जो भी रिलेटेड हेल्प है वो आ रही होगी और स्टेटस अगर आपने देखना है तो ये लॉग फाइल के अंदर देख सकते हैं। अगर आपको एडवांस यूज़ का पता है आप इसमें आगे चीज़ें देख सकते हैं क्या हो रहा है।
कैसी लॉग मेंटेन हो रही है, चीज़ें ठीक चल रही हैं नहीं चल रही हैं। तो यहाँ पर जनरल हेल्प आपकी आ रही होगी लेफ़्ट साइड पे, तो यहीं पे आप इसको रीड करते रहें साथ। तो अभी हम इसको नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कीबोर्ड की लेआउट और ये चीज़ बता रहा है, अगर आपके मैच नहीं करती तो इसको चेंज कर दें आप। तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसका जो सबसे क्रूशियल पार्ट जो है वो आएगा। तो इसमें इसमें आप देखें कि अगर तो आप ऐसे कंप्यूटर पे आप ये इंस्टॉलेशन कर रहे हैं जिसकी आप चाहते हैं कि फुल डिस्क ये कंज्यूम करे, यानी अगर आपके पास कोई Pentium 4 पड़ा हुआ है या कोर टू डू है और डिस्क सिर्फ फोर्टी जी बी है तो आप उसमें मल्टीपल operating system नहीं रखना चाहते, तो आप इसको फुल डिस्क दे सकते हैं और ये फुल डिस्क को फॉर्मेट करेगा। डाटा की बैकअप आपको पहले ही बना लेनी चाहिए, लेकिन अमूमन ज़्यादातर लोगों के लिए ये ऑप्शन सूटेबल नहीं होगी। वो चाहेंगे कि जो उनका एग्जिस्टिंग सिस्टम है वो भी इंस्टॉल रहे और साथ में ये RoshanOS Lite भी इंस्टॉल हो जाए, तो उसके लिए ये ऑप्शन सूटेबल है। तो इसमें फिर ये इंस्टॉलेशन के प्रोसेस शुरू करने से भी पहले आपको विंडोज़ के अंदर कोई एक ड्राइव मखसूस कर लेनी चाहिए जिसके ऊपर आप ये RoshanOS Lite को इंस्टॉल करेंगे। जैसे आपकी ई ड्राइव में आपको मतलब तकरीबन पंद्रह जी बी आप इसको इसके लिए रिज़र्व कर लें या उससे ज़्यादा। वैसे तो बेयर मिनिमम ये 11 जी बी इस पर इंस्टॉल हो जाना चाहिए, लेकिन यही बात है कि सिर्फ आप इंस्टॉल नहीं करते operating system को, उसमें और चीज़ें भी आप इंस्टॉल करते हैं, या आपको रेगुलर यूज़ में भी आपको स्पेस चाहिए होती है कि अगर आप मसलन वेबसाइट से कोई चीज़ डाउनलोड कर रहे हैं वगैरह वगैरह मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए, तो पंद्रह जी बी तो कम अज़ कम आप दें, लेकिन जितनी ज़्यादा अगर देंगे तो उतना ही अच्छा है, क्योंकि operating system को आजकल अमूमन फिफ्टी जी बी तक स्पेस दी जाती है, तो इसको भी अगर आप इतनी स्पेस दें या twenty G B thirty G B तो अच्छा है। तो विंडोज़ में आपने ड्राइव चूज़ की और यहाँ पे फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विंडोज़ इस कंप्यूटर पर विंडोज़ सेवन इंस्टॉल है, साथ में एक डाटा ड्राइव है और साथ में एक ड्राइव हमने उसका नाम रखा हुआ है RoshanOS Lite 2। तो आपको वैसे करना ये चाहिए कि विंडोज़ के अंदर ही जब आप विंडोज़ को बूट करके विंडोज़ में जाते हैं, ये इंस्टॉलेशन का प्रोसेस शुरू करने से पहले तो आपको ये करना चाहिए कि एक ड्राइव जो आपने सोची हुई है कि जिसमें पहले आपने कुछ software था, कोई डाटा था, जो भी चीज़ थी, उसको आप वहाँ पे रीनेम कर देते हैं कि इसमें हमने RoshanOS Lite को इंस्टॉल करना है। तो बेहतर तो यह है कि वहीं पे विंडोज़ के अंदर ही उस ड्राइव को नाम आप दे दें RoshanOS Lite, ताकि जब आप यहाँ पे आएँ तो वही नाम यहाँ पे नज़र आए, तो फिर आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। तो वैसे यहाँ पे आप साइजेस को देख के भी कुछ अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पे डिस्क फिफ्टी जी बी की है, ट्वेंटी जी बी विंडोज़ सेवन को एलोकेट हुए हुए हैं, टेन जी बी, इलेवन जी बी तकरीबन डाटा के लिए रिज़र्व हुआ हुए हैं। तो फिर तकरीबन ट्वेंटी जी बी हमने इसके लिए एक ड्राइव थी उसको हमने ये मार्क कर दिया और ये सारी एन टी एफ एस ड्राइव्स हैं जो कि विंडोज़ में अमूमन होता है। और जो पुराने सिस्टम है वो एम बी आर जो है फॉर्मेट उनके होता है। और इसके अलावा अगर लेटेस्ट आपके पास सिस्टम है तो वहाँ यहाँ पे जी पी टी लिखा हुआ आ रहा होगा। तो यहाँ पे एक और चीज़ नोट करेंगे कि यहाँ पे C drive, D drive, E drive नहीं लिखा हुआ आ रहा है। तो यहाँ पे Linux के अंदर इस तरह एस डी ए वन और इस तरह बाकी नंबर्स लिखे होते हैं। तो अगर दो डिस्कें लगी हुई हैं तो दूसरी डिस्क को इसने नाम दिया होगा एस डी ए टू। तो जब आप लाइव यू एस बी से बूट करेंगे तो यहाँ पे ये जो यूज़ फॉर का एरिया है यहाँ पे यू एस बी को भी ये मेंशन कर रहा होगा। क्योंकि अभी मैं यू एस बी से मतलब बूट नहीं किया है, मैंने और तरीके से इसको आई एस ओ को लोड किया है, लेकिन जो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस हम फॉलो करेंगे वो यही है कि यू एस बी से आपने लोड किया होगा। तो यहाँ पे एक ड्राइव वो और शो कर रहा होगा और उसमें जो यूज्ड फॉर का एरिया है वो यहाँ पे उसने एक चीज़ को मार्क किया होगा। तो उसमें गालिबन ई एफ आई ड्राइव एक है उसको उसने मार्क किया होगा। तो आपने वहाँ पे उसको ये ड्रॉप डाउन को क्लिक करके आपने ये एम्प्टी उसको कर देना है, क्योंकि वो यूएसबी है और यूएसबी बाद में उतर जानी है तो उसको मार्क नहीं करना चाहिए। तो अगर आपका ई एफ आई सिस्टम है तो फिर आपने अगर ड्राइव बनी हुई है उसकी तो फिर वहाँ पे आपने सेलेक्ट करके अगर डिस्क के जो पार्टीशन है उसके अंदर फिर आपने वो उसको मार्क कर देना है ई एफ आई। लेकिन क्योंकि यहाँ पे इस सिस्टम में तो ऐसे नहीं है और वैसे भी ज़्यादा इम्कान यही है कि ये RoshanOS Lite को जो पुराने सिस्टम्स हैं उनके ऊपर ट्राई किया जाएगा, तो वहाँ पे तो ये चीज़ें मैटर नहीं करेंगी, ज़्यादातर फॉर्मेट लेआउट ऐसा ही होगा। तो अब हम ये कर सकते हैं, एक चीज़ आसान तरीका अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो वो ये है कि इसमें RoshanOS Lite की जो हमने ये पार्टीशन बनाई हुई है, हम इसे सिर्फ यहाँ से इसको सिलेक्ट करें और इसको रूट यहाँ से चूज़ कर लें। तो ये अगर हम कर लें तो फिर हम नेक्स्ट पे क्लिक कर दें तो ये हमारा काम बिल्कुल आराम से हो सकता है। लेकिन इसमें एक इंस्टॉलेशन का तरीका ये है कि उसमें इससे ज़्यादा बेहतर एक तरीका है कि साथ में आप ये रूट के अलावा एक आप पार्टीशन और बनाते हैं जिसे आप स्वैप बोलते हैं। तो जो जिन सिस्टम में RAM ऑलरेडी अच्छी है उसमें तो आप स्वैप को छोड़ सकते हैं, लेकिन जो पुराने सिस्टम्स हैं उसमें आप स्वैप जितनी तकरीबन आपकी RAM है, जिस तरह यहाँ पे हमने देखा है कि टू जी बी RAM है, तो तकरीबन उसी साइज़ की आपको स्वैप बना लेनी चाहिए, फिर आपकी सिस्टम की परफॉर्मेंस और ज़्यादा अच्छी होगी। जैसे कि यहाँ से हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं इन दोनों चीज़ों को जो ओपन हुई हुई थी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो RAM है ये टू जी बी है। तो स्वैप इसको हम अगर टू जी बी की दे देंगे तकरीबन तो ये इसके लिए सिस्टम के लिए अच्छा है। तो अभी हम ये करते हैं, अब आपको थोड़ा सा मैं मुश्किल पार्ट भी बता रहा हूँ। अगर तो आप आसान पार्ट तक रहना चाहते हैं तो यहाँ पे सिर्फ इसको रूट सेलेक्ट किया और इसको फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना चाहिए। आ, लेकिन आप अगर थोड़ा सा ये एडवांस पार्ट भी देखना चाहते हैं तो फिर उसमें ये करना है कि यहाँ पे ये इसका पार्टीशन मैनेजर है, इस पर क्लिक करें तो ये पार्टीशन इसने लोड करके दिखा दिए हैं। तकरीबन ये वही स्ट्रक्चर है, लेकिन यहाँ पे हम इनको चेंज कर सकते हैं। तो ये जो पार्टीशन है जिसमें हमने ये बेसिकली इसको इंस्टॉल करना है RoshanOS Lite को, तो यहाँ पे इसको क्लिक करके पहले इसको हम कर देते हैं डिलीट। डाटा तो वैसे भी आपको इसका कॉपी कर लेना चाहिए। तो अब हम इसमें एक पार्टीशन तो इसी के लिए बनाते हैं RoshanOS Lite के लिए ही, और दूसरी हम एक स्वैप के लिए पार्टीशन बनाते हैं। तो यहाँ पे हम इसको स्वैप को साइज़ दे देते हैं, क्योंकि टू जी बी RAM है तो हम तकरीबन उसी साइज़ की बनाते हैं। अगर आपके कंप्यूटर की RAM बहुत ज़्यादा है तो फिर ज़रूरी नहीं है कि आप उतनी बनाएं। जिस तरह आपकी एट जी बी RAM है या सिक्सटीन जी बी RAM है तो फोर जी बी है, तो ज़रूरी नहीं कि आप इतनी जी बीज़ की RAM बनाएं। तो आप फिर सिर्फ वन जी बी की भी बना लें तो काफ़ी है। तो यहाँ पे हम टू ज़ीरो फोर एट ये टू जी बी के लिए हम ये दे देते हैं, और इसको यहाँ पे फाइल सिस्टम में इसमें स्वैप हमने मेंशन कर देना है, ठीक है। और इसको हमने ऐड पे क्लिक कर देना है, और क्योंकि ये एक्सटेंडेड पार्टीशन के अंदर बन रही है तो ये ऑटोमेटिकली इसको ये लॉजिकल ही लेगा। तो इसको हम ऐड कर देते हैं। तो अभी तक ये चीज़ें अप्लाई नहीं हुई हैं जब तक कि हम अप्लाई पे क्लिक नहीं करेंगे। और सेकंड हमने जो मेन जिसको हम रूट बोलते हैं, यानी जिसके ऊपर बाकी इंस्टॉलेशन होगी, और इसको हम टाइप इसकी ई एक्स टी फोर ही देते हैं। तो ये हमने अब इसको हम अप्लाई करने लगे हैं एक्चुअल में। तो ये अप्लाई पे क्लिक किया है, तो डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर की स्पीड कैसी है, ये फिर उसमें अप्लाई हो जाएगा। तो अभी आप देखें कि ये यहाँ पे अब ये टू जी बी की ये पार्टीशन आ गई और सेवनटीन जी बी तकरीबन ये। तो यहाँ पे हम ड्रॉप डाउन में आप देखें स्वैप भी आ गया, इसको सिलेक्ट कर दिया। और दूसरी चीज़ जो हम पहले भी सिलेक्ट कर रहे थे कि इसको रूट हमने सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे इसका नाम ये ऑटोमेटिक दे रहा है, आप बेशक इस पर डबल क्लिक करके इसका नाम RoshanOS Lite 2 जितना भी देना चाहिए या छोड़ भी सकते हैं इस चीज़ को आप। तो यहाँ पर अब हम इस पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ये हमें वार्निंग देगा कि ये डिलीट करने लगा है, पार्टीशन फॉर्मेट करने लगा है, तो ये वार्निंग है। इसमें शो डिटेल पे क्लिक करके एक दफ़ा फिर आप वेरीफाई कर लें कि ये, क्योंकि स्वैप को तो ये फॉर्मेट नहीं करेगा, लेकिन दूसरी जो पार्टीशन है रूट उसको ये फॉर्मेट करेगा। तो ये वेरीफाई कर लें कि ये जिस पार्टीशन को ये फॉर्मेट करने लगा है वो उसके नंबर्स वगैरह ठीक हैं।
तो ये अभी मैं इस पर यस करता हूँ क्योंकि मुझे श्योर है। तो अब ये नेक्स्ट पार्ट पे आ गया। तो नेक्स्ट पार्ट में ये करता है कि इसमें बूट लोडर को ये इंस्टॉल करता है, ये टिक ही होना चाहिए। तो इसमें फ़ायदा ये होगा कि अगर आप डुअल बूट का सेटअप बना रहे हैं तो उसमें फिर आपको ये विंडोज़ के भी स्टार्टअप पॉइंट ये बनाएगा। तो अमूमन ये ज़्यादातर सिस्टम पे ये M B R E auto select होता है, यही रहना चाहिए। लेकिन अगर आप ई एफ़ आई वाला सिस्टम यूज़ कर रहे हैं तो फिर ये चीज़ सिलेक्टेड होगी। और इससे पिछली जो हमने स्टेप किया है वहाँ पे भी आपने ई एफ़ आई जो पार्टीशन है वो मार्क करनी चाहिए और यू एस बी की जो ई एफ़ आई उसने मार्क की हुई होगी उसको एम्प्टी करना होगा, अदरवाइज़ वो फिर उसको भी इंक्लूड कर देगा। और यहाँ पे डिस्क आपकी सिलेक्टेड होगी क्योंकि ज़्यादातर सिस्टम पे एक ही डिस्क होती है तो कोई इश्यू नहीं वाली होगा। तो यहाँ पर ये देखिए इंस्टॉलेशन अब जारी है, साथ साथ हम ये स्टेप्स भी कर सकते हैं। अगर आप स्टेप्स नहीं करेंगे तो इंस्टॉलेशन यहाँ पे एक जगह पे आके रुक जाएगी और जब तक ये स्टेप्स आप पूरे नहीं करेंगे तो तब तक आपकी इंस्टॉलेशन कंप्लीट नहीं होगी। लेकिन हम क्योंकि साथ साथ ये स्टेप्स भी कंप्लीट कर सकते हैं इसलिए हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपके ये कंप्यूटर का नाम मांगेगा, यानी अगर आपके लैन या वैन नेटवर्क है उस पर कंप्यूटर किस नाम से नज़र आए। तो यहाँ पे मैं इसका नाम यही रख देता हूँ RoshanOS Lite 2, और यहाँ पे डोमेन वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं। नेक्स्ट पे क्लिक किया और इंस्टॉलेशन की प्रोग्रेस भी मूव हो रही है। तो लोकेशन मैंने तो एशिया पाकिस्तान का शहर कराची टाइम जोन का दिया हुआ है, आप जिस भी कंट्री में हैं आप वहाँ का दे सकते हैं। और लोकल्स कौन से हो, क्योंकि यहाँ पर आप दे सकते हैं। हम ज़्यादातर यहाँ पे जो लोकल यूज़ करते हैं वो अमेरिकन यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आप कोई और यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप दे सकते हैं। और यहाँ पर टाइम हम ए एम पी एम को ही यूज़ करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं। अगर आप और मज़ीद सर्विसेज देख सकते हैं तो यहाँ पे व्यू पे कर लें। यहाँ पे सारी टिक हुई हुई हैं, यहाँ पे जाने का ख़ास फ़ायदा नहीं, लेकिन आप फिर भी देखना चाहते हैं तो आप जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करें। अब ये इसका फाइनल स्टेप है। अब ये हम इसका वेट करेंगे कि ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो, फिर ये हमें शो करेगा कि सिस्टम को रीस्टार्ट करें। तो जब तक ये इंस्टॉलेशन के इसके स्टेप्स चलते हैं हम तब तक ये बाकी सिस्टम को रिव्यू कर लेते हैं। तो डॉक्यूमेंटेशन को हमने यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन प्रोसीजर पे रोक दिया था। तो जब ये कंप्लीट होगी तो हम वापस आएंगे, हम वापस डॉक्यूमेंट के ये ऊपर जाते हैं और लॉगिन स्क्रीन हमने देख ली थी। ये वैसे तो ये बाय डिफ़ॉल्ट इसमें हमने सेट किया हुआ है ऑटो लॉगिन ये करे, लेकिन अगर आप किसी वजह से लॉगिन स्क्रीन इनेबल कर देते हैं सेटिंग्स में जाके, तो फिर आपको यहाँ पे यूज़र नेम टाइप करना पड़ेगा। जो भी यूज़र नेम आपका है बाय डिफ़ॉल्ट तो ये RoshanTech के नाम से एक यूज़र बना हुआ है, और यहाँ पे आप एंटर प्रेस करेंगे तो ये पासवर्ड वाली फीड पे आएगा। तभी हमने ये लिखा हुआ है press enter key to focus on password. तो पासवर्ड eSite.pk है, इससे आप सिस्टम में लॉगिन हो जाएंगे।
तो इस चीज़ को हमने डिस्कस कर चुके हैं, बूटेबल यूएसबी बनानी है। और दूसरी चीज़ ये कि इसको बूट करने के लिए मुख्तलिफ़ सिस्टम की मुख्तलिफ़ कीज़ होती हैं। डेल के सिस्टम पे, तोशिबा, लेनोवो, इनके ज़्यादातर सिस्टम पे F12 की आप प्रेस करें, कंप्यूटर शट डाउन किया हुआ है उसको ऑन करें, यूएसबी लगाएं जो बूटेबल यूएसबी बनाई है, फिर आप F12 की प्रेस करें तो ये आपको ऑप्शन दे देगा और उसमें ऑप्शन में आपने चूज़ करना है यूएसबी को। आ, लेकिन जो और सिस्टम है एचपी के सिस्टम के साथ F9 की यूज़ होती है, बाज़ सिस्टम पे F2 या एस्केप की भी हो सकती है और बाज़ पे एंटर की से भी ये बूट सीक्वेंस के ये ऑप्शन आती है। तो ये डिपेंड करता है कौन से सिस्टम आप यूज़ कर रहे हैं। तो इसमें जो मेन एक चीज़ है, इसमें Programming या डेवलपमेंट आप करते हैं तो उसके लिए मैं हम ये चीज़ इसमें चेक करते हैं कि बेसिकली मार्केट में Pentium 4 तो शायद कम होंगे, लेकिन कोर टू डू सिस्टम मौजूद हैं। और कोर टू डू सिस्टम में अगर RAM वन जी बी है या टू जी बी है तो विंडोज़ टेन उसके ऊपर इतनी अच्छी नहीं चल सकती। और अगर आप Windows XP या विंडोज़ सेवन उस पर इंस्टॉल करते हैं तो उसमें ये इशू आता है कि उसमें आप लेटेस्ट सॉफ्टवेयर्स नहीं चला सकते, या कोई सॉफ्टवेयर्स आप करते भी हैं तो फिर उसमें इतने अच्छे तरीके से आप कंप्यूटर को यूज़ नहीं कर पाते क्योंकि RAM की वजह से। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी जिस तरह हमने कुछ चीज़ें ओपन की हैं तो यहाँ पे RAM अब इसकी ज़्यादा हुई है यूजेज, लेकिन फिर भी ये मतलब 400 एम बीज़ ये मतलब करीब करीब उसके ये यूज़ कर रहा है टू जी बी में, तो ये कोई इतना ज़्यादा यूजेज नहीं है। अभी हम थोड़ी देर में ब्राउज़र भी ओपन करते हैं और फिर देखते हैं इसका यूज़। स्टिल आप इसको अच्छी तरीके से यूज़ कर कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर ये ट्राई डेवलपमेंट टूल्स के फोल्डर को ओपन करते हैं। तो इस फोल्डर के अंदर मुख्तलिफ फ़ाइल्स हैं। सबसे पहले तो आपको ये रीड मी फर्स्ट वाली फ़ाइल को पढ़ना चाहिए। तो इसमें कुछ बेसिक हमने यही लिखा हुआ है कि बाकी फाइल्स को आप खोलें और उसमें कमेंट के अंदर हमने मेंशन किया हुआ है कि इसको कैसे यूज़ करना है। तो इसमें हम कर ये सकते हैं कि जो बच्चे डेवलपमेंट सीख रहे हैं स्कूल में या कॉलेज में, सी लैंग्वेज सीख रहे हैं, सी प्लस प्लस सीख रहे हैं या H T M L, C S S सीख रहे हैं, जावा सीख रहे हैं, माई एस क्यू एल सीख रहे हैं, पर्ल लैंग्वेज सीख रहे हैं या पी एच पी, मुख्तलिफ ये यहाँ पे हमने मेंशन किए हुए हैं। ये चीज़ें आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं आउट ऑफ द बॉक्स, यानी आपको कुछ भी मज़ीद इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं। तो इसमें सबसे पहले मैं जो चीज़ आपको ट्राई करके दिखाना चाहता हूँ वो है ये सी लैंग्वेज। तो इसमें सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करें ये इसमें बिल्ड इन आईडीई इंस्टॉल है, उसके अंदर इसको ओपन कर देगा। और यहाँ पे देखें, ये हमने कमेंट के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें मेंशन की हुई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले हमने यहाँ पे इसको थोड़ा सा मेंशन किया है कि ये क्या चीज़ है। फिर हमने ये बताया कि अगर टर्मिनल आप खोलें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये थोड़ा सा स्टैंडर्ड वे है, आप इससे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा आसान वे ये है कि आप यहीं पे इस आईडीई के अंदर, जिसका नाम ये जीनी है, इसके अंदर आप रहते हुए इसको, ये लाइट वेट आईडीई है, इसको आप कंपाइल भी कर सकते हैं और रन भी कर सकते हैं। तो अभी हम जो वे यूज़ करेंगे, ये हमने डॉक्यूमेंटेशन के अंदर भी इसे मेंशन किया हुआ है यहाँ पर कि किस तरह हम ये कंपाइल और रन कर सकते हैं। और यहाँ पर हम इसको प्रैक्टिकली अभी हम करके देखेंगे, क्योंकि इस वीडियो का मकसद ये है कि हम RoshanOS Lite को डेमोन्स्ट्रेट करें कि ये किस तरह स्टूडेंट्स को आउट ऑफ द बॉक्स एक एक्सपीरियंस देगा, या कोई प्रोफेशनल्स हैं प्रोफेशनल्स हैं उनको भी अगर यूज़ करनी पड़ जाए ये चीज़ें किसी आउट स्टेशन पे, वो सिर्फ यूएसबी ये लेके जाएं और उसमें सारी चीज़ें वो डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं। या वहाँ पर कंप्यूटर है, वहाँ पे ये इंस्टॉलेशन भी करेंगे तो ये मेरे ख्याल है अंदाज़न 20 मिनट या शायद आधा घंटा ये लगाएगा उस पर इंस्टॉलेशन पे। इंस्टॉलेशन अभी ये जारी है, तो ये सिस्टम की स्पीड के ऊपर भी डिपेंड करता है, डिस्क की स्पीड के ऊपर भी। तो यहाँ पर हम इसमें कंपाइल करने के लिए यहाँ पे ये एक ऑप्शन है, कंपाइल द करंट फाइल। तो मैं नीचे ये फोल्डर्स जो हैं इसको भी सामने रखता हूँ ताकि आपको नज़र आए। यहाँ पे फाइल एक बनेगी, जब ये कंपाइल होगा तो इसकी एक आउटपुट फाइल बनेगी। तो ये मैंने इस पर कंपाइल पे क्लिक किया है, तो यहाँ पे हम सकते हैं ये ट्राई डॉट, ये डॉट ओ के साथ एक ये फाइल बन गई है। तो ये अभी तो सिर्फ ये कंपाइल हुआ है। तो अब हम इसकी एग्जी फाइल बिल्ड पे जब क्लिक करेंगे तो ये एक्चुअल अब यहाँ पे एग्जी फाइल इसकी बनाएगा। तो ये ट्राई अंडरस्कोर सी के नाम से फाइल बनी है। तो एक तो हम इस पर क्लिक करके भी इसको रन कर सकते हैं या फिर इसको कमांड प्रॉम्प्ट से भी रन कर सकते हैं, लेकिन एक आसान तरीका ये है कि आप यहीं से इसको रन पे क्लिक कर दें। तो आईडीई के अंदर काम करने का यही फ़ायदा होता है कि आपको उससे बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं होती। तो इसमें जो हमने ये कोड लिखा हुआ है Hello World फ्रॉम सी, यही लिखा हुआ आ गया। तो इसको हम क्लोज़ कर देते हैं। तो यानी आप सी लैंग्वेज की डेवलपमेंट इसके अंदर आराम से कर सकते हैं। तो दूसरी जो चीज़ मैं आपको यहाँ पे शो करना चाहता हूँ वो है सी प्लस प्लस। तो ये भी स्टूडेंट कोर्स में पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स तो पढ़ते हैं, और जो सी लैंग्वेज मैंने देखा है यहाँ पे स्कूल में, स्कूल लेवल पे पढ़ाई जाती है या फिर कॉलेज के बिल्कुल शुरू में एफ सी एस आप कर रहे हों तो आई सी एस कर रहे हों तो उसमें पढ़ाई जाती है। तो सी प्लस प्लस अमूमन यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को पढ़ाई जाती है। तो इसे हम ओपन करते हैं और इसे भी इसी तरह कंपाइल और रन करते हैं। तो साथ साथ हम देख सकते हैं इंस्टॉलेशन भी 84 पॉइंट तक पहुंच चुकी है और इसमें हम इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो शो डेस्कटॉप है, ये सारे मिनिमाइज़ कर देगा। तो यहाँ पे हमें एक तो ये चीज़ यहाँ पे पता लग रही है इसका यूजेज कैसा हो रहा है। तो सीपीयू ऑलमोस्ट इंगेज है क्योंकि इंस्टॉलेशन ये हो रही है उसकी वजह से, और फिर डिस्क के ऊपर जो ऑपरेशन हो रहे हैं ये उसको शो कर रहा है। और फिर आपका इंटरनेट का जो एक्सेस है, डाउनलोडिंग और अपलोडिंग जो हो रही है, ये उसको भी साथ साथ आपको यहाँ पे स्टेटस बताता है। तो RAM का यूजेज ज़्यादा हुआ है यकीनन, ये 600 एम बीज़ के करीब पहुँच गया है। और मैं इसमें देखता हूँ कि ये दोबारा से इसमें कोशिश करता हूँ कि ये जीनी जो कि आईडी है वो ओपन होती है तो इसको फिर हम कंपाइल करके चेक करते हैं। अदरवाइज़ ये अगर इंस्टॉलेशन पूरी होती है तो फिर हम सिस्टम इसको रीस्टार्ट करके फिर हम ये चीज़ ट्राई करेंगे। तो इसे एक दफ़ा मैंने पहले भी क्लिक किया है लेकिन शायद सही तरह से क्लिक नहीं हुआ था। तो इसे भी हम कंपाइल करते हैं, या अब ये कर सकते हैं कि डायरेक्ट बिल्ड पे क्लिक कर दें और जब बिल्ड हो जाए तो फिर रन पे आपने तभी क्लिक करना है। तो इसमें भी यही हमने लिखा हुआ है hello world from C plus plus. तो इस तरह आप ये चीज़ें कर सकते हैं। इसे भी मैं क्लोज़ करता हूँ और इसके बाद मैं जो चीज़ ट्राई करना चाहता हूँ वो है जावा। फिर बाकी भी हम चीज़ें इंशाअल्लाह ताला ट्राई कर देंगे, लेकिन जो चीज़ें मुझे ज़्यादा इंटरेस्टिंग या ज़्यादा अच्छी लग रही हैं उनको मैं ज़्यादा टाइम दे रहा हूँ। तो यहाँ पर इसे मैं डायरेक्ट बिल्ड पर क्लिक करता हूँ तो ये यहाँ पर क्लास के नाम से एक फ़ाइल बना देगा, या इसको भी मुझे शायद कंपाइल करने की ज़रूरत है। चलें मैं इसको पहले कंपाइल पे भी क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ये डॉट क्लास के नाम से फ़ाइल बन गई है और इसको बिल्ड को भी मैं एक दफ़ा क्लिक कर लेता हूँ, या शायद नहीं ज़रूरत थी, लेकिन बहरहाल रन पे क्लिक करें तो ये Hello World from जावा ज़ाहिर हो गया है। तो जावा लैंग्वेज की भी आप coding development out of the box कर सकते हैं।
इंस्टॉलेशन ये हो चुकी है और मैं इसको फिनिश करता हूँ और ये ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट कर देगा सिस्टम। तो आगे हम यहीं से इससे आगे इसको कंटिन्यू करेंगे। तो ये जैसे इनिशियली सिस्टम शट डाउन होता है, स्क्रीन के ऊपर मुख्तलिफ़ चीज़ें आती हैं, ये वो काम हो रहा है। और इसी तरह जैसे आप कंप्यूटर फर्स्ट टाइम ऑन करते हैं, ये उस तरह की चीज़ें शो करेगा कि जैसे कंप्यूटर ऑन होता है। यहाँ पर अभी तो विंडोज़ हमने इंस्टॉल इस पे नहीं थी, आ, सिर्फ हमने ड्राइव्स बनाई थी ताकि आपको समझने में आसानी हो। वैसे अगर विंडोज़ इंस्टॉल होती तो यहाँ पे एक और एंट्री आ रही होती विंडोज़ के लिए, तो उसमें फिर आपने यही कीबोर्ड के ऊपर आपने अप डाउन एरोस को प्रेस करना है और इस तरह विंडोज़ के ऊपर ले जाएंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये इसको लोड कर देगा, वरना बाय डिफ़ॉल्ट ये पहली ऑप्शन को ही लोड करेगा जो कि RoshanOS Lite है। तो अभी हम इसी पे एंटर प्रेस करते हैं और ये अभी लोडिंग इसने स्टार्ट कर दी है। मैसेज ये कुछ इस तरह शो करेगा कौन कौन सी चीज़ें ये लोड कर रहा है और फिर आपके सामने डेस्कटॉप आ जाएगा। तो बाय डिफ़ॉल्ट अभी स्क्रीन रेजोल्यूशन इसकी कम है, तो आप ये भी देख लें कि अगर आप इसको किसी वर्चुअलाइज्ड एनवायरनमेंट में यूज़ कर रहे हैं तो स्क्रीन की रेजोल्यूशन कैसे आपने ज़्यादा करनी है। और यहाँ पे देखें इनिशियल बिल्कुल स्टार्ट होने भी होने पे इसने 122 MB सिर्फ यूज़ की हैं। तो इसमें स्टार्ट पे क्लिक करें, कंट्रोल सेंटर में आएँ और यहाँ पे जो सेशन के नाम से यहाँ पे टैब है इस पे क्लिक करें और ये सेट स्क्रीन रेजोल्यूशन पे क्लिक करें और यहाँ पर स्क्रीन यहाँ पे ये आ रहे होंगे नाम, इस पर राइट क्लिक करें और रेजोल्यूशन में जो भी आपने सेट करनी है वो कर दें, क्योंकि अभी ये लैपटॉप की स्क्रीन है तो तकरीबन इतनी रेजोल्यूशन ही सेट है, सूटेबल है। इस पर टिक पे क्लिक करें तो ये इसकी रेजोल्यूशन सेट हो गई। अब इसमें यह है कि ये थोड़ी सी स्क्रीन अजीब सी लग रही है, जिस तरह पहले थी वैसे नहीं आ रही, तो हम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक करें और चूज़ वॉलपेपर और अप्लाई पे क्लिक करें तो ये वॉलपेपर इसको सेट कर देगा। और दूसरी चीज़ अभी ये भी फिर भी गलत आ रही है, वैसे ये चीज़ें आपके पास ऐसे नहीं आएंगी, ये क्योंकि मैं इसको वर्चुअलाइज्ड एनवायरनमेंट में यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे पास ये इश्यूज़ आ रहे हैं। आ, लेकिन चले इसमें भी आपके लिए एक सीखने की चीज़ है कि अगर आप ये स्टेटिस्टिक्स जो नज़र आ रहे हैं ये किसी वजह से डिस्प्ले नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पे डेस्कटॉप पे आके इसको कौन की ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। एक दफ़ा क्लिक किया ये ऑफ हो गया, लेकिन अगर आप फिर इसको दोबारा से शो करना चाहते हैं फिर ये डेस्कटॉप में आएँ और ये कौन की दोबारा से ऑन कर लें। अब दोबारा से लोड होगी तो ऑटोमेटिकली से इसकी जो प्रॉपर लोकेशन है वहाँ पे ही आएगी।
तो यहाँ पर हम इंस्टॉलेशन अभी हो चुकी है, तो ये आइकन इसको हमें रिमूव कर देना चाहिए। तो इसे मैं रिमूव कर देता हूँ और ये हमने डॉक्यूमेंटेशन के अंदर भी ये चीज़ मेंशन की हुई है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि इसी को फॉलो करूँ। इसमें जिस तरह हमने ये इंस्टॉलेशन का कहा है कि क्लिक करना है और फॉलो इंस्ट्रक्शन, ये वीडियो बेशक लिंक भी देख लें, उससे ज़्यादा अच्छी तो अब खैर ये वाली वीडियो है क्योंकि ये डायरेक्ट हम इसी की बता रहे हैं, लेकिन ये जो वीडियो है इसमें एक और Distribution है उसकी इंस्टॉलेशन का तरीका बताया, तो वो भी तकरीबन इससे मिलता जुलता ही है। तो इंस्टॉलेशन के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमें ये आइकन्स जो हैं वो डिलीट कर देने चाहिए। तो हम इसे फाइल्स में जाते हैं और ये वाला जो आइकन है इसे हमें ख़त्म कर देना चाहिए। वैसे तो पड़ा भी रहे तो कोई हर्ज नहीं पड़ेगा, लेकिन एक चीज़ है कि कन्फ्यूजन का ये बायस बनेगा क्योंकि इंस्टॉल हुआ है सिस्टम तो ये गैर ज़रूरी तौर पे नज़र आएगा तो अच्छी बात नहीं है। तो येस कर दें अगर एक ही फाइल डिलीट करनी हो, अगर ज़्यादा हो और आप चाहते हैं कि बार बार ना पूछे तो फिर ये क्वाइट भी इसको कर सकते हैं। तो ये स्टेप हमने रिकमेंड किया हुआ था डॉक्यूमेंटेशन के अंदर। तो अब हम वापस इस फोल्डर के अंदर आते हैं और हमने जावा तक को रन कर लिया था। अब एक और चीज़ स्टूडेंट जो यूनिवर्सिटीज़ में सीखते हैं या वैसे उनको अपनी दिलचस्पी है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर या और रिसर्च वर्क, तो पाइथन लैंग्वेज भी बहुत पॉपुलर है। तो इसे आप ओपन करें तो इसे भी हम इसी तरह रन कर सकते हैं। ये प्रोसीजर जिस तरह हमने लिखा हुआ है इसको फॉलो करके भी हम इसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। लेकिन इससे ज़्यादा आसान तरीका ये है कि आप इसको राइट क्लिक करें और इसमें ओपन विद जीनी पे क्लिक कर लें। और क्योंकि ये स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है तो इसको हमें ये बिल्ड और कंपाइल और बिल्ड करने की ज़रूरत नहीं, इसको डायरेक्ट इसको रन करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे भी ये Hello World फ्रॉम पाइथन लिखा हुआ आ गया। तो अगर आपको पाइथन की कोडिंग आती है यहाँ पे लिखें और इसको रन करें और इस तरह आप अपनी सीख सकते हैं। तो अब हम बाकी जो चीज़ें हैं उसकी तरफ आते हैं। इसमें कुछ चीज़ें तो आपकी शायद नाम पहली दफ़ा सुना हो, आ, लेकिन फिर भी हम इसको फॉलो करते हैं। तो ए डब्ल्यू के ये भी एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो अब यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन है हम इनको फॉलो करते हैं और ये इंस्ट्रक्शन बाकी भी तकरीबन सब फाइलों में लिखी हुई हैं, कुछ में हमने स्किप कर दी हैं जैसे कि ये C, C plus plus, Java, Python के अंदर, लेकिन इसको हम फॉलो भी कर सकते थे। अब फॉलो हम करते हैं इसको। शुरू में हम जो भी चीज़ है उसकी डिस्क्रिप्शन थोड़ी सी लिखी हुई है, ये क्या करता है, ये ये भी एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है जो टेक्स्ट प्रोसेसिंग के लिए है और इसको हम देखते हैं कि कैसे हमने करना है। Open terminal from start menu and move control to file path by copy pasting below command and press enter key. तो पहले हम यही काम करते हैं कि टर्मिनल को ओपन करते हैं स्टार्ट मेन्यू से, ये टर्मिनल को ओपन किया सेकंड काम कहा हुआ है जी कि ये कॉपी पेस्ट करें। ये लाइन हम डबल ट्रिपल क्लिक किया, ये इसको राइट क्लिक करके कॉपी किया और यहाँ पे अब टर्मिनल में राइट क्लिक करके इसको पेस्ट कर दिया और साथ ही में एंटर की प्रेस करनी है, क्योंकि पेस्ट करने में ये सिर्फ पेस्ट करेगा, इसको एग्जीक्यूट नहीं करेगा। एंटर की प्रेस की तो ये हम देखें फोल्डर हमारा ये पहले यहाँ पे कंट्रोल था, अब ये इसमें फोल्डर में आ गया जो कि ये वाला खुला हुआ है। तो बहरहाल नेक्स्ट चीज़ ये है कि for trying A W K copy paste below command and press enter key. Same जैसे कि वो चीज़ था, ये तीन दफ़ा क्लिक करेंगे, ये कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट किया और एंटर प्रेस किया तो ये एक हमें लिस्ट नज़र आ गई यूज़र्स की। तो यहाँ पे लिखा है it list the first column of the file. तो अगर ये वाली फाइल इस लोकेशन पे जो फाइल है इसको ओपन करें तो आपको नज़र आएगा कि इसमें और भी डाटा है, लेकिन अभी ये फर्स्ट कॉलम को शो कर रहा है। तो हम इसको, इस कमांड को चलाते हैं, यहाँ पे राइट क्लिक पेस्ट, तो इसमें ये देखें और डाटा भी मौजूद है। तो इसमें अप एरो प्रेस, प्रेस करें टर्मिनल के ऊपर तो ये पिछली कमांड्स हमें शो कर देता है। तो अगर हमने यही वाली कमांड ओपन कर दी और जिस तरह अब यहाँ पे F1 लिखा हुआ है, डॉलर साइन वन, इसकी जगह हम टू कर दें तो ये इसके सेकंड कॉलम को डिस्प्ले करना शुरू। और सेकंड कॉलम कौन सा है, ये एक्स एक्स लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे भी एक्स एक्स आ गया। इसी तरह हम यहाँ पे थ्री कर देते तो फिर ये थर्ड कॉलम में जो डाटा है वो आता, आ जाता। तो ये मेन फाइल को एक दफ़ा फिर देखते हैं तो इसमें देखें कि ये कॉलन के साथ ये डिवाइड हुई हुई है, इसीलिए यहाँ पे कॉलन शायद लिखा गया, मेरा गैस है क्योंकि मुझे भी ये लैंग्वेज आती है नहीं। तो चलें यहाँ से हम निकलते हैं और बैश की तरफ आते हैं। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये ओपन नहीं हो पाएगा। तो बैश भी एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और इस पर राइट क्लिक करें और इसको आप ओपन विद लीफ पैड कर सकते हैं या फिर ओपन एज टेक्स्ट कर दें, ये एक ही चीज़ है क्योंकि ये वही software है लीफ पैड। तो इसमें भी इसी तरह इंस्ट्रक्शन कुछ लिखी हुई हैं, bash is a Unix command language और ओपन टर्मिनल, टर्मिनल हम पहले ही ओपन किया हुआ है, इसको दोबारा से ओपन करने की ज़रूरत नहीं। और फिर move control this folder without hash ये वाला साइन के साथ। तो हम खैर उस फोल्डर के अंदर पहले ही हैं, हम देख सकते हैं कि ये ट्राई डेवलपमेंट टूल्स, लेकिन हम इसको दोबारा से कॉपी पेस्ट कर भी दें तो कोई नुकसान नहीं है। ये एक मिस हो गया, इसको भी मैंने सेलेक्ट कर लिया, कॉपी और यहाँ पे पेस्ट करके एंटर की प्रेस की, तो यहाँ पे कुछ एरर दे दिया इसने, गालबन हमने पिछली कमांड के आगे ही इसको पेस्ट कर दिया है। तो यहाँ पे इसको पहले ख़त्म करना था क्योंकि उसके बाद हम टेस्ट कर रहे थे पिछली कमांड ये शो करता है। पेस्ट किया, एंटर, और ये उसी फोल्डर के अंदर ही रहा क्योंकि ये वहीं पे ही था।
फिर नेक्स्ट ये है कि ये चीज़ आप इस तरह से एग्जीक्यूट करें, ये कॉपी और उसी तरह पेस्ट। अब मैं थोड़ी ये चीज़ें जल्दी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि आप भी अब सीख गए हैं। तो ये लिखा हुआ आ गया Hello World from bash. तो ये कोडिंग अगर आपको आती है बैश की तो आप ये चीज़ें यहाँ पे कोडिंग लिख के फिर चेंज कर सकते हैं। और इसको मैं भी नो कर देता हूँ। नेक्स्ट हम आते हैं, नेक्स्ट एक इसमें बेसिक कैलकुलेटर है और इसको कैसे रन करना है, एक तो इस फोल्डर तक पहुँचना है, वो हम पहले ही मौजूद हैं। फिर लिखना है, बल्कि यहाँ तक ये जाने की ज़रूरत ही नहीं थी, ये स्टेप करने की ज़रूरत नहीं थी, आ, सिर्फ टर्मिनल ओपन करके हम इसको एग्जीक्यूट कर सकते थे। इसको हम क्लोज़ करते हैं, सिर्फ टर्मिनल खोलते हैं और यहाँ पे सिर्फ लिखना है बी सी, बी सी। और अब यहाँ पे मुझे तो मज़ीद नहीं पता यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें हैं, लेकिन ये गालिबन इसमें कोई हेल्प लिखें या नेट पे आप सर्च कर लें इसमें क्या क्या काम होता है। मैंने बहरहाल इसको यूज़ नहीं किया हुआ, मुझे इसका अंदाज़ा नहीं, लेकिन ये लग रहा है कि ये कैलकुलेशन फ़ौरन फ़ौरन ये कर देता है। तो इसमें से एग्ज़िट करने के लिए क्विट लिखना है, एंटर दबाना है, तो ये टर्मिनल वहाँ से हम बाहर आ गए। तो बहरहाल इस लैंग्वेज जो भी है इसको हमने यूज़ नहीं किया हुआ, लेकिन अगर आपको कोर्स वर्क में या किधर भी ये वास्ता पड़ता है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो एच टी एम एल वाली चीज़ें हैं इनको हम बाद में देखेंगे और आखिर में देखेंगे। तो ये भी एच टी एम एल, ये भी एच टी एम एल। तो कुछ चीज़ें हैं जो कि पी एच पी से रिलेटेड हैं। P H P, my S Q L, इसका आपस में लिंक है, इसको हम इकट्ठा करेंगे। अब बीच में एक लैंग्वेज है ये पर्ल। तो पर्ल अगर आप Programming सीख रहे हैं, कर रहे हैं, उसकी डेवलपमेंट भी आप यहाँ पे आउट ऑफ द बॉक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर, और ये इसका भी बैश की तरह ही सिलसिला है, इसीलिए आप देखें इसके आइकन भी सेम है। तो इसका अच्छा है ये कि आप यहाँ पे क्लिक करें और इसको ओपन एज टेक्स्ट या ओपन विद लीफ पैड ये कर दें। तो इसका भी सेम थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन है, open terminal from start menu, ये हमने स्टार्ट कर दिया। और फिर इस फोल्डर के अंदर जाना है और ये हैश साइन को छोड़ के ये चीज़ हमने कर ली और यहाँ पे इसको पेस्ट किया, एंटर, उस फोल्डर में आ गए। और फिर इसको एग्जीक्यूट करने के लिए ये कमांड हमने लिखी, तो ये Hello World फ्रॉम पर्ल भी आ गया। तो ये पर्ल के नीचे यहाँ पे कोडिंग हुई हुई है, जिनको कोडिंग आती है वो इसको चेंज करके मज़ीद भी इसमें डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो इसके अलावा ये फिर दूसरी चीज़ें हैं, ये हम ट्राई करते हैं। पहले हम ये सिंपल जो एच टी एम एल वाली चीज़ें हैं ये ट्राई करते हैं और फिर आखिर में हम ये P H P, my S Q L, XAMPP, ये सारी चीज़ें, P H P my admin, ये सारी करते हैं क्योंकि ये रिलेटेड चीज़ें हैं। तो बूटस्ट्रैप आपने नाम शायद सुना हो, तो अभी तो हम सिंपली इसको क्लिक करते हैं और ये फिर इसमें ब्राउज़र में ओपन हो जाएगी। तो अभी हम सारी चीज़ों को मिनिमाइज़ कर देते हैं। तो यहाँ पे हम रिसोर्सेज देखते हैं कि ये तकरीबन साढ़े तीन सौ एम बीज़ यूज़ कर रहे हैं। हालांकि ये क्रोम ब्राउज़र की एक टैब खुली हुई है, ये टर्मिनल खुला हुआ है, ये फोल्डर हमने ये खोला हुआ है और ये पीडीएफ फाइल भी खुली हुई है। तो ये सारे मिल के ये सिर्फ साढ़े तीन सौ के करीब एम बीज़ यूज़ हो रहे हैं और टेन ट्वेंटी फोर एम बीज़ मिल के एक जी बी बनाते हैं, यानी एक हज़ार चौबीस एम बीज़ होते हैं तो ये एक जी बी बनाते हैं। और दो जी बी की अगर आपकी RAM हो तो अगर आप विंडोज़ टेन यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए यही RAM ना काफ़ी है, क्योंकि विंडोज़ खुद गालबन एक हज़ार जी बी से ऊपर वो यूज़ कर लेती है। तो फिर पीछे क्या बचेगा? या आप थोड़े से और software, क्रोम एक टैब खोली या और चीज़ें वो क्रॉस कर जाता है, डेढ़ सौ एम बीज़ या अठारह सौ एम बीज़ आ जाती हैं, तो आपका मतलब कंप्यूटर को सही तरह आप यूज़ नहीं कर पाते। और इस केस में RoshanOS Lite के केस में ये आपकी सिर्फ साढ़े तीन सौ या चार सौ एम बीज़ यूज़ कर रहा होगा, तो बहुत एक मेजर फ़र्क है। तो यहाँ पे एक टेम्पलेट इसकी बनी हुई है, उसी को हमने लोड किया है, इसमें इसको एडिट कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो इसकी हम कोडिंग इसमें देखते हैं। अब इस पर राइट क्लिक करते हैं, ओपन एज टेक्स्ट करते हैं, तो यहाँ पे बूटस्ट्रैप का कोड लिखा हुआ है। बूटस्ट्रैप की डेवलपमेंट आप सीखें, कोड यहाँ पे डालें, सेव करें, फिर ब्राउज़र में रन करें, तो ये आप काम कर सकते हैं। इसको मैं क्लोज़ करता हूँ, इससे भी क्लोज़ करता हूँ। नेक्स्ट जो चीज़ है कि आप, बल्कि इसमें एच टी एम एल को हम पहले ओपन करते हैं। ये ब्राउज़र में ही ओपन होगा और इसकी भी हम कोडिंग देखते हैं, ओपन एज टेक्स्ट। तो ये प्लेन एक स्टैंडर्ड एक एच टी एम एल लिखा हुआ है। तो अगर आपको मज़ीद एच टी एम एल आता है तो उसके भी कोड यहाँ पे लिख के सेव करके ब्राउज़र में ओपन करेंगे तो ये इसी तरह अपडेटेड होके आ जाएगा। तो इसके बाद हम ट्राई करते हैं सी एस एस को। तो सी एस एस का भी एक सैम्पल कोड इसमें लिखा हुआ है, इसे आप चेक कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं। और इससे भी हम एक दफ़ा ओपन एज टेक्स्ट आप देख सकते हैं सी एस एस यहाँ पे लिखी हुई है। ये कुछ इंटरनल सी एस एस लिखी हुई है और कुछ जावास्क्रिप्ट भी लिखी हुई है। तो इसी तरह ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे ट्राई करवाने का मकसद ये है कि आप देख सकेंगे ये सारी चीज़ें आप डेवलपमेंट यहाँ पे आउट ऑफ द बॉक्स कर सकते हैं। तो जावास्क्रिप्ट लैंग्वेज की एक ख़ास बात ये है कि ये इसको किसी जो H T M L, C S S, JavaScript, ये तीनों की ख़ास बात यह है कि इनको आपको कोई ख़ास आपको software नहीं चाहिए। ब्राउज़र आपको चाहिए जो कि आम software है, चाहे आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, चाहे विंडोज़, चाहे मैक, चाहे Linux, जो भी operating system यूज़ कर रहे हैं, चाहे मोबाइल आईफोन है, तो ब्राउज़र आपको मिलेगा। तो इन इन चीज़ों को ट्राई करना इतना मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पे कैलकुलेटर कुछ बना हुआ है, इसी का आप सोर्स कोड देख के इसी को चेंज करके आप मज़ीद काम समझ सकते हैं। अच्छा, एक और बात जो यहाँ पे किधर शायद मेंशन नहीं की हुई कि इसके अंदर VS Code भी प्री इंस्टॉल है। तो ये इसके स्टार्ट बटन भी क्लिक करें, बाकी सेटिंग्स वगैरह मुख्तलिफ चीज़ें हम कर सकते हैं। इसमें एप्लीकेशंस के अंदर आएँ तो यहाँ पे कैटेगरीज बनी हुई हैं। तो वैसे हमने इनको गो थ्रू भी करना था, लेकिन पहले मैं सोच रहा था कि ये डेवलपमेंट टूल्स करें क्योंकि स्टूडेंट्स के लिए ख़ुसूसन बहुत हेल्पफुल है। और ऐसे स्टूडेंट जिनके पास ज़्यादा पैसे वो नहीं लगा सकते, वो एक सिंपल सा Pentium 4 भी लें, अगर उनके पास अगर पड़ा हुआ है घर में, उसको निकालें, साफ़ करें, उसको रन करें। या मार्केट से अगर आप परचेज़ करते हैं तो कोर टू डू तकरीबन आपको मार्केट से मिल जाते हैं। और उसमें दो जी बी भी अगर RAM है, एक सस्ते वाला आप लेते हैं, तो ये RoshanOS Lite को यूज़ करके आप अच्छी तरह से डेवलपमेंट सीख सकते हैं, कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप Programming में आए तो ये आप देखें कि Visual Studio Code भी इसमें इंस्टॉल है। तो क्योंकि जब आप चीज़ें वर्चुअलाइज इन्वायरमेंट में चलाते हैं तो उसमें इस तरह ज़्यादा इश्यूज आते हैं। रियल हार्डवेयर के ऊपर चीज़ें चलाएं तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन क्योंकि मैंने डेमोन्स्ट्रेशन करनी थी तो मुझे ये ज़्यादा सूटेबल चीज़ लगी। तो इसे मैं क्लोज़ करता हूँ। वापस हम यहीं पे आते हैं और इसमें इसी तरह जे क्यूरी को ट्राई करना है तो इसको भी आप ब्राउज़र में खोलें, इसका कोड देखें, चेंजेस करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह जिस तरह ये मुख्तलिफ फ्रेमवर्क्स होते हैं, इस तरह ये सी एस एस का एक फ्रेमवर्क है। जिस तरह बूटस्ट्रैप है, इसी तरह ये एक डब्ल्यू थ्री, ये सी एस एस भी एक है, इसको भी आप ओपन करके देख लें। और रिएक्ट का जो है ये भी इसमें ब्राउज़र में आप ओपन करें तो ये एक छोटी सी यहाँ पे स्क्रिप्ट हमने डाला हुआ है।
तो ये चीज़ें आप यहाँ पे out of the box check कर सकते हैं। तो अब हम आते हैं जो web development के टूल्स हैं, तो ये भी इसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड हैं। आपको कुछ भी चीज़ मज़ीद करने की ज़रूरत नहीं। एक दफ़ा सिस्टम आपका ये इंस्टॉल हो गया है तो जो भी टूल्स यहाँ पे आपको मेन्यू में नज़र आ रहे हैं ये सारी की सारी चीज़ें इसके साथ ही इंस्टॉल हो गई। तो मेन्यू पे हम दोबारा आते हैं, लेकिन पहले हम ये web development के पोर्शन को कवर कर लें। तो इसमें XAMPP server प्री इंस्टॉल है, तो इसमें तफसील लिखी हुई है, टर्मिनल इसी तरह ओपन करना है और ये कमांड कहा हुआ है जी कि आपने रन करनी है और प्रेस एंटर की करनी है। एक तो तरीका ये है इस तरह कमांड से करें, और एक तरीका ये है कि R open XAMPP control panel G U I by copy pasting below below command. तो ये भी हम कर सकते हैं, यानी एक तो ये है कि इसको कमांड से स्टार्ट करें और इसी तरह कमांड से इधर नीचे लिखा होगा स्टॉप कर सकते हैं। तो एक तरीका ये है कि इसकी जी you I open कर लें। तो यहाँ पे हम इसको रन करते हैं मिसाल के तौर पे ये, तो चले हम जो अल्टरनेट वे है उसे हम ट्राई करते हैं। ये हमने स्टार्ट लिखा हुआ है, कॉपी किया और इसे यहाँ पे पेस्ट किया और इससे भी हम पासवर्ड eSite.pk मैंने एंटर किया। तो ये देखें अब ये रन हो रहा है और ये देखें ये इसमें अपाची, माई एस क्यू एल, ये मुख्तलिफ चीज़ सर्विसेज ये स्टार्ट हो गई हैं। इसका मतलब ये है कि इनको हम अब यूज़ कर सकते हैं। तो टेस्टिंग करनी है आपने कि ये XAMPP server चल रहा है, ब्राउज़र में लोकल होस्ट लिखें। Web development आप कर रहे हैं या सीख रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लोकल होस्ट से क्या होता है। तो आपका कंप्यूटर अभी टेम्परेरी तौर पे ये वेब सर्वर बन गया है। तो यही चीज़ हमने यहाँ पे की हुई है। तो दूसरा ये कि अगर आपको इसका आईपी पता है तो आप इसको जो नेटवर्क है वहाँ से भी आईपी इसका दे के इसको चेक कर सकते हैं। अभी हम नेक्स्ट चीज़ देखते हैं कि इसमें हमने एक ये इस फोल्डर के अंदर हमने फाइल्स रखी हुई हैं। तो अगर हम ये ओपन करके एग्जीक्यूट करें तो एक ये टेस्ट के नाम से हमने फाइल बनाई हुई है, Hello World from PHP। तो इस लोकेशन पे अगर हम जाएं OPT LAMP htdocs, तो मैं एक ये नई फोल्डर फाइल मैनेजर ये खोल लेता हूँ। इसमें अप एरो प्रेस करूँगा तो मेन रूट पे मैं आ गया हूँ अब। तो OPT का फोल्डर ये है, इसमें लैम्प, इसमें फिर आगे htdocs।
और यहाँ पे RoshanTech का फोल्डर है और इस फाइल को अगर आप खोलें तो इसमें हम देख सकते हैं कि PHP का ये कोड लिखा हुआ है, Hello World from PHP, और यही चीज़ यहाँ पे नज़र आई है। तो इसे मैं बैक करता हूँ, एक दफ़ा फिर बैक। तो यहाँ पे इसे मैं अब इसी तरह अगर क्लोज़ करना है तो सेम ये कमांड लिखूंगा तो ये स्टॉप हो जाएगा XAMPP सर्वर। तो वापस इस ट्राई डेवलपमेंट टूल्स में आते हैं। अब ये छोटी सी चीज़ें रह गई हैं। एक जिस तरह ये ट्राई PHP माई एडमिन है, तो इसमें देखें थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन, टर्मिनल ओपन करना है, स्टार्ट ये हम कर चुके हैं, इस पर हमने जाना है। इस पर ऐसे भी जा सकते हैं जिस तरह वहाँ पे URL दिया हुआ है, या फिर यहाँ पे हम क्लिक कर दें PHP माई एडमिन, तो ये भी वही URL। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑटोमेटिकली रूट यूज़र को लॉगिन करके आपको दिखा देता है। इसमें आप मुख्तलिफ जो डेटाबेस रिलेटेड ऑपरेशन हैं वो सारे कर सकते हैं। पीछे रह गया ये MySQL। तो MySQL इसमें ये है कि इसको रन करने के लिए उसी तरह स्टार्ट मेन्यू से ये XAMPP सर्वर को रन किया और ये ऑलरेडी रन हुआ हुआ है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या है कि इस फोल्डर तक जाना है और प्रेस एंटर की, तो ये इसमें यूज़र रूट है और उसका पासवर्ड गालिबन नहीं है। इस पर राइट क्लिक किया, पेस्ट किया, एंटर की प्रेस की, तो अब ये अब देखें कि MySQL ये स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे जो MySQL की ड्रॉप इन रिप्लेसमेंट है वो मारिया DB है, तो आप समझ सकते हैं कि ऑलमोस्ट इक्वल ही हैं। तो यहाँ पे जिस तरह ये मैंने कुछ कमांड्स लिखी हुई हैं, शो टेबल्स, डाटाबेसेस, इसमें ये डाटाबेस को लिस्ट शो कर देगा। इसी तरह अब ये डाटाबेस जो भी हम यूज़ करना चाहते हैं वो हम मेंशन कर सकते हैं, यूज़ डाटाबेस, शो टेबल, इसके टेबल्स शो कर देगा जो सिलेक्ट किए हमने डाटाबेस। इस तरह की टेबल को डिस्क्राइब करना है तो डिस्क्राइब की कमांड से हम कर सकते हैं, और इस तरह फिर सिलेक्ट स्टैरिक फ्रॉम ये हम ये भी हम यूज़ कर सकते हैं, और एग्जिट कमांड से हम फिर यहाँ से एग्जिट कर लेंगे। तो मेरा मतलब ये है कि ये आप प्लेन MySQL को भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मेरे ख्याल है हम ये सारी चीज़ें हम कर चुके हैं। तो अब हम वापस आते हैं मेन डेस्कटॉप की तरफ। तो सबसे अहम, क्योंकि मुझे यही चीज़ इसमें ख़ास लगी थी कि आप एक पुराने सिस्टम के ऊपर ये जदीद सॉफ्ट डेवलपमेंट टूल्स आप सारे के सारे कर सकते हैं विदाउट एनी इशू। तो वापस अब हम आते हैं डेस्कटॉप की तरफ। तो डेस्कटॉप में यहाँ पर देखें टाइम आ रहा है, इधर एक एरो है। अगर आप ये टास्क बार नहीं देखना चाहते, फुल स्क्रीन में विंडोज़ को ज़्यादा स्पेस चाहिए तो कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी स्टैटिस्टिक्स यहाँ पे शो हो रही हैं, यहाँ पे स्टैट्स भी इसी तरह शो हो रही हैं।
ये सीपीयू की हैं, इसी तरह ये RAM की हैं और ये इंटरनेट की जो डाउनलोडिंग या अपलोडिंग हो रही है। और ये इसके साथ बैटरी लगी हुई है, ये आवाज़ साउंड आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ कॉमनली जो यूज़ होते हैं आइकन्स वो हैं, जिस तरह ये टास्क मैनेजर है, ये रिसोर्सेज वगैरह शो हो रहे हैं। तो ऑलरेडी आप यहाँ पे भी रिसोर्सेज यूजेज नज़र आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है। तो VLC आप गालिबन शायद विंडोज़ में भी ये यूज़ किया हो software VLC। तो Zoom software इसमें प्री इंस्टॉल है, क्योंकि ये चीज़ मैंने नोट की है कि बहुत से स्टूडेंट टीचर इसको यूज़ करते हैं, तो इसीलिए मैंने RoshanOS Lite के अंदर इसको प्री इंस्टॉल रखा है। तो YouTube पे अगर आपने वीडियोस प्ले करनी है तो इसको डायरेक्ट चला सकते हैं या फिर Chrome के अंदर जाके भी चला सकते हैं। फाइल मैनेजर हम पहले भी खोल चुके हैं। तो ये इसमें एक अहम software मौजूद है इसमें कि अगर आपने मज़ीद software इंस्टॉल करने हैं तो यहाँ पे इन कैटेगरीज में जाके मुख्तलिफ़ चीज़ें आप ट्राई कर सकते हैं। जैसे अगर आप इंटरनेट पे मल्टीपल आईडीज़ में लॉगिन होना है तो आप यहाँ पे और ब्राउज़र्स जो हैं वो आप इंस्टॉल कर लें, फायरफॉक्स कर लें, ओपेरा कर लें, मुख्तलिफ जो हैं ये ब्राउज़र्स आप देख सकते हैं, लिस्ट काफ़ी सारी है, ये आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह फिर मज़ीद सॉफ्टवेयर्स हैं, काफ़ी सारे तो हमने इसमें इंक्लूड किए हुए हैं, क्योंकि हमारी कोशिश यही थी कि इसमें आउट ऑफ the box आपको एक एक्सपीरियंस मिले, मज़ीद software आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत ना ही पड़े। तो अभी हम देखते हैं software इसमें कौन कौन से इंस्टॉल हैं। तो सिंपली ये है कि जो भी software आपने करना है यहाँ पे क्लिक करें, इंस्टॉल पे क्लिक करें, और अगर एक से ज़्यादा भी टिक करते हैं तो ये सबको ही इंस्टॉल ये कर देगा। वैसे यहाँ पे हमने ये ब्राउज़र को टिक किया हुआ था तो ये दोनों को कर देगा। लेकिन अच्छा, अगर आपने कोई चीज़ अनइंस्टॉल करनी है तो फिर भी सिंपली आप उस पर क्लिक करें, ये अनइंस्टॉल का बटन हाईलाइट हो जाएगा। लेकिन अभी मैं क्लोज़ करता हूँ क्योंकि हमारी ऑलमोस्ट चीज़ें इसमें हुई हुई हैं। तो ये आपको शो डेस्कटॉप के तौर पे काम होता है। स्टार्ट में आए, यहाँ पे कुछ चीज़ें, इसमें एक चीज़ हमने शुरू में मैंने नहीं बताई, इसमें तकरीबन डेढ़ सौ के करीब थीम्स इसमें इंस्टॉल हैं जो कि अगर आप अपनी पसंद के हवाले से यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको सिर्फ एक थीम ट्राई करके देता हूँ क्योंकि ये वीडियो पहले ही काफ़ी लंबी हो चुकी है, फिर इसको कोशिश करता हूँ मैं वाइंड अप करने की। तो ये थीम्स में आए तो यहाँ पे बहुत सारी थीम्स हैं, तो अभी मैं सिर्फ एक थीम इसकी ट्राई करता हूँ। पहले मैं नोट कर लूँ ये थीम इसमें कौन सी यूज़ हो रही है। और ये मसलन विंडोज़ सेवन की एक थीम है, तो इस पर मैंने क्लिक किया तो ये देखें इसका इंटरफेस, ये लुक एंड फील इसकी ये चेंज हो गई है। तो मुझे जो सबसे ज़्यादा पसंद आई थी थीम, मैंने वही इसमें बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रखी है। तो आप बहरहाल जो से भी थीम ये देख लें, ये तकरीबन डेढ़ सौ के करीब ये थीम्स इसमें शामिल हैं।
तो मुझे ये थीम अच्छी लगी थी वो यही थी, इसलिए मैंने इसमें प्री इंस्टॉल यही वाली थीम रहने दी है। तो सॉफ्टवेयर्स आप इसमें देखें, ये एप्लीकेशंस में बेशुमार सॉफ्टवेयर्स हैं, एसेसरीज़ में कैलकुलेटर है, और सारे तो शायद मैंने इसमें ख़ुद भी शायद चेक नहीं किए हुए। एजुकेशन में ये बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा software है और इसमें software की कलेक्शन है, एक software नहीं है, इसके अंदर बेशुमार software हैं। तो अब वापस स्टार्ट मेन्यू की तरफ आते हैं और यहाँ पे आप देखें कि इसमें एप्लीकेशंस में, एसेसरीज़ में, कैलकुलेटर, Text editing, मुख्तलिफ इसमें सॉफ्टवेयर्स हैं। तो कुछ आप चीज़ें विंडोज़ के software भी इसमें इसके ऊपर चला सकते हैं, लेकिन सपोर्ट अमूमन इतनी अच्छी नहीं होती। मैं आपको बहुत ज़्यादा इसकी खुशफहमी में नहीं रखना चाहता। तो बहरहाल कुछ चीज़ें हो सकती हैं, ट्राई करें, हो जाती हैं। इसमें माइक्रोसॉफ्ट Office गालबन वो मैंने इसमें ट्राई किया हुआ है, इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर को ट्राई किया हुआ है, फ़ोटोशॉप के कुछ पुराने वर्जन्स हो जाते हैं। बहरहाल ये एक अलग स्टोरी है और ट्राई करें, कुछ चीज़ें चल जाती हैं, कुछ नहीं चलती, इश्यूज़ कुछ रहते हैं। तो बहरहाल कोशिश तो ये करें कि जो अल्टरनेट software इसके अंदर मौजूद हैं वही आप यूज़ करें। जैसे Office इसके अंदर एक पूरा मौजूद है सूट, तो मैं अभी आपको बताता भी हूँ। तो ये इस तरह मुख्तलिफ इसमें गेम्स और educational software हैं, ये भी आप ट्राई करें। टाइपिंग बच्चों को सीखने के लिए है, पेंटिंग के ये software बहुत अच्छा है, ये मैथमेटिकल गेम्स हैं, स्क्रैच अगर बच्चों ने programming सीखनी है ये उसके लिए एक लैंग्वेज है। तो गेम्स में कुछ गेम कलेक्शन है, ये बहुत हाई फाई गेम्स नहीं है लेकिन आप ट्राई करें। मेरी फेवरेट गेम इसमें ये सुपर टेक्स है। ग्राफिक में आप देखें, अब कुछ कंपनीज हैं जिनके software वो सब प्लेटफॉर्म्स के लिए नहीं बनाती हैं। तो यानी कि अब जैसे अडोब एक कंपनी है तो वो उसके अक्सर जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो मिलते हैं विंडोज़ के लिए या फिर मैक के लिए, और Linux के लिए वो सॉफ्टवेयर्स नहीं बनाते। तो बहरहाल उनकी अपनी मर्ज़ी है। तो ऐसा नहीं है कि Linux उन सॉफ्टवेयर्स को रन नहीं कर सकता, वजह यह है कि वो इसके लिए रिलीज़ नहीं करते, बहरहाल मर्ज़ी उनकी। तो बहरहाल इसमें मुतबादिल जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो मौजूद हैं। इसमें ये ब्लेंडर थ्री डी मॉडलिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त ये software है, इसमें आप चेक कर सकते हैं। Inkscape vector based image processing और उससे रिलेटेड editing के मुतल्लिका ये software है। और गिम्प software जो है ये photo editing का software है जिसको हम पिक्सल बेस्ड कहते हैं, ये उसके लिए है। यानी फ़ोटोशॉप का आप समझ सकते हैं कि ये अल्टरनेट software है। और इस तरह ये अल्टरनेट software हैं, डिफरेंट आपको प्रोप्राइटरी वर्ल्ड में software मिलेंगे, उनके ये अल्टरनेट सॉफ्टवेयर्स हैं, इनको यूज़ किया जा सकता है। और इंटरनेट में क्रोम तो आपको पहले ही नज़र आ गया है।
अच्छा, इसमें एक चीज़ जो मैंने हाईलाइट नहीं की, अगर आप लैपटॉप में इसको यूज़ करते तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आपके सामने एक software रन होता जिसमें ये आपसे कनेक्ट करने का कहता वाईफाई को। तो यहाँ पे अभी आइकन भी मैं ट्राई करता हूँ, इसमें शायद उस पर डबल क्लिक करें तो यही वाला software है बिल्कुल। तो यहाँ पे वाईफाई के टैब पे क्लिक करते आप यहाँ पे आपके जो भी वाईफाई हैं वो आ रहे होते हैं, किसी एक पे क्लिक करें, कनेक्ट पे क्लिक करें, पासवर्ड आ रहा होता है, ऊपर ही पासवर्ड की जो फील्ड होती है उसमें आप क्लिक करते तो ये कनेक्ट आप इसमें हो सकते थे। तो ये वैसे बिल्कुल शुरू में ही ये आपको ये कनेक्ट करने की ऑप्शन देता है। तो ये मुझे अचानक ज़हन में आ गया था, इधर किसी आइकन को देख के उससे मिलता जुलता आइकन नज़र आया। तो ये चैटिंग के लिए software है। इसी तरह टीम वीवर आपके रिमोट असिस्टेंस के लिए चाहिए होता है, ये इसमें प्री इंस्टॉल है। और ये टॉरेंट मैनेजर है, टॉरेंट अगर आपने नेट से चीज़ें डाउनलोड करनी है तो ये उसके लिए हेल्पफुल software है। Zoom पे पहले ही हम बात कर चुके हैं। मल्टीमीडिया में बहुत इसमें ज़बरदस्त कुछ software हैं। अब ये ऑडासिटी एक software है audio editing के लिए। अच्छा, अगर आपका कैमरा लगा हुआ है, जिस तरह अभी तो मेरी आपको ये यहाँ पे वीडियो नज़र आ रही है, लेकिन अगर आप कैमरे से अपनी कुछ तस्वीरें या वीडियोस रिकॉर्ड करना चाहते हैं, ये उसके लिए software है। केडीएन लाइव एक video editing software है। आप अभी जो वीडियो देख रहे हैं, अभी ये मैं इसमें OBS studio के साथ रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये screen recording software है। और फिर इंशाअल्लाह ताला मैं इसी वीडियो को बाद में केडीएन लाइव के अंदर एडिट करूँगा, इसमें थोड़ी बहुत एडिटिंग की ज़रूरत पड़ेगी और फिर इंशाअल्लाह ताला ये अपलोड मैं करूँगा। तो इसको भी मैंने डिस्कस कर दिया है। और ये आप डायरेक्ट अगर YouTube की कुछ वीडियोस प्ले करनी है या फिर क्रोम में जाके भी आप कर ही सकते हैं। VLC हमारी बात हो चुकी है और एक और भी इसमें प्लेयर है। तो Office का मैंने बताया कि इसमें पूरा सूट एक इसमें ये मौजूद है। तो इसमें ये भी अल्टरनेट software है, माइक्रोसॉफ्ट Office का ये अल्टरनेट है। इसमें वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट इस तरह की ये सारी चीज़ें इसमें ओपन भी हो जाती हैं और उसी फॉर्मेट में सेव भी हो सकती हैं। तो वापस हम प्रेफरेंसेस में मुख्तलिफ सेटिंग्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, सिस्टम में भी इस तरह सेटिंग्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, कुछ तो यहाँ से कंट्रोल सेंटर से कर सकते हैं। और Programming में जीनी को हमने यूज़ किया है, VS Code को ओपन करके देखा है। और स्क्रैच मैंने बताया था बच्चों के लिए ये एक लैंग्वेज software है, ये इधर एजुकेशन में भी था और यहाँ पे भी है। कुछ चीज़ें इस तरह मल्टीपल कैटेगरीज के अंदर भी आती हैं। मेल्ट ये software डिफ इसको बोलते हैं, विजुअल डिफ। डिफ का मतलब यह है कि डिफरेंस दो फाइल्स या फोल्डर के अंदर आपने चेक करना हो तो ये बहुत ज़बरदस्त तरीके से एफिशिएंट वे से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं क्योंकि इसको पर्सनली यूज़ करता हूँ तो यहाँ पे इसको भी रखा है। अच्छा, इंटरनेट में एक एफ टी पी के ये software भी है। वैसे तो ज़्यादातर एफ टी पी फाइल ज़िला के नाम से एक मशहूर software है, आ, लेकिन क्योंकि ये प्री इंस्टॉल था तो मैंने भी इसको रहने दिया क्योंकि इसका भी इंटरफेस ऑलमोस्ट फाइल ज़िला के साथ मिलता जुलता है। तो यहाँ पे हमारा ये रिव्यू का पार्ट तकरीबन पूरा हो जाता है और मैंने कोशिश की है कि आपको इसमें जो मेन इसके जो चीज़ें हैं वो ऑलमोस्ट आपको मैं सारी बता दूँ। हाँ, इसमें ये मैं थोड़ा सी और इसमें ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं वो मैंने यहाँ पे पहले ही मेंशन कर दिया। अब ट्राई ट्राई आउट्स में तो ये चीज़ें यहाँ पे बहुत मुख्तसर सी लिखी हैं, लेकिन ये हमारी जो video है मेरे ख्याल है एक घंटे या उससे ज़्यादा की शायद ये बन जाएगी टोटल। तो ये यहाँ पे तो बहुत सिर्फ ब्रीफली किया, तो ये सारी हमने डेमोन्स्ट्रेशन की है। तो इंस्टॉलेशन का प्रोसीजर भी हम सारा गो थ्रू कर दिया, बेशक इस video को भी आप देखें तो कुछ प्रॉब्लम्स इसमें मुझे चीज़ें इसमें फेस की हैं। तो इस डॉक्यूमेंट को पढ़ें, इसमें यही चीज़ें हमने मेंशन की हैं कि आपको ड्राइव्स इसमें नज़र नहीं आती, तो इससे बंदा पहले तो कंफ्यूज हो जाता है ड्राइव्स किधर है, मेरी जो विंडो की ड्राइव है, C drive, D drive, software अगर कोई रखे में आपने कोई डाटा रखा हुआ है उसको यहाँ पे कैसे एक्सेस करेंगे, अगर यानी अगर आपने डुअल बूट का सेटअप बनाया फिर आपको नज़र आ जाती हैं जिस तरह यहाँ पे मैंने बताया है, तो फिर ये ओपन नहीं होती। तो ये चीज़ हम यहाँ पे अभी इसको भी ट्राई कर देते हैं क्योंकि ये इशू फिर बन जाता है। तो ये फोल्डर या फाइल मैनेजर को खोलते हैं, दो दफ़ा ये अप एरो को प्रेस करें और यहाँ पे मीडिया के अंदर आएँ तो यहाँ पे आपको ड्राइव्स ये नज़र आ रही होती हैं, लेकिन इसमें आप क्लिक करेंगे तो ये ओपन नहीं करेगा, कोई एरर इस तरह का शो करेगा, तो इसको कैंसिल ही करना पड़ता है, तो फ़ायदा नहीं होता। तो इसका फिर तरीका ये है कि आप पहले इसको एक दफ़ा ओपन करें एज एडमिन और उसको कंटिन्यूस यूज़ नहीं करना चाहिए, और यही उसका रिस्क होता है रनिंग एज यूज़र रूट। तो ये तरीका यहाँ पे भी लिखा हुआ है, इसको मैं जल्दी जल्दी आपको बता देता हूँ। इसमें आप आएँ, सिस्टम में आएँ और यहाँ पे filer as rocks filer as root ये क्लिक किया तो अब ये मेंशन भी कर रहा है कि ये एज रूट रन हो रहा है और ये रिस्की होता है, इसलिए कोशिश ये करनी है कि इसमें ज़्यादा टाइम नहीं रहना, अगर ऐसे ज़रूरतन आना पड़े तो सिर्फ वो काम करके बाहर निकल जाएं। तो इसी तरह अप एरो दो दफ़ा प्रेस किया और मीडिया में आए, वही आइकन्स नज़र आ रहे हैं। तो जो जो आप ड्राइव आपने ओपन करनी है आप शुरू में आपको पता लग जाता है, अमूमन डाटा ड्राइव आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो जो जो बहरहाल ड्राइव ज़रूरत पड़ती है इस पर क्लिक करें। और अभी क्योंकि इसमें डाटा है ही नहीं, ये जब हमने ड्राइव्स डमी ड्राइव्स बनाई हैं एक्चुअल, तो यहाँ पे ये ड्राइव थी नहीं। विंडोज़ के भी इसी तरह इसमें एक्चुअल विंडो इंस्टॉल नहीं हुई थी, मैंने सिर्फ ड्राइव बनाई थी ताकि आपको डेमोन्स्ट्रेशन देने में आसानी हो। तो बहरहाल यहाँ पे भी बात का ये एरर शो करता है, लेकिन ये ड्राइव के अंदर आपको जाने देता है। तो जहाँ से जब ये ग्रीन आइकन ये आना शुरू हो गया, इसको क्लोज़ कर दें ताकि रूट के अंदर आप ज़्यादा टाइम ना रहे। फिर ये नॉर्मल जो फाइल्स है यहाँ पे खोलें, अप एरो उसी तरह दो दफ़ा प्रेस किया, मीडिया के अंदर है। तो अब आप यहाँ पे भी क्लिक करेंगे तो ये आपको ओपन करने देगा। यहाँ पे आप पता नहीं क्यों मुझे नहीं पता मेंशन ये इसमें नहीं जाने दे रहा है, आ, लेकिन बल्कि ऐसे ही होता है कि एरर शो करता है लेकिन आपको अंदर भी ले जाता है। यहाँ पे आपको अभी डाटा है ही नहीं इसलिए ये शो नहीं कर रहा, अदरवाइज़ ये आपको यहाँ पे जितने भी फोल्डर्स फाइल्स होते हैं वो शो कर देता। तो ये चीज़ भी मेंशन कर दी है। और फिर जो पाकिस्तान में इसको यूज़ करेंगे तो आपको पाकिस्तान में आपको पता है कि कंपोजिंग जो करते हैं वो उर्दू के लिए software यूज़ करते हैं टाइपिंग के लिए, तो इन पेज यूज़ करते हैं। और लेकिन यह कि आप इन पेज इस्तेमाल करना ज़रूरी नहीं है, आप कीबोर्ड ये इंस्टॉल कर लें तो उसके बाद आप इसी के अंदर उर्दू के फॉन्ट्स तो ऑलरेडी इंस्टॉल हैं, तो अभी आपको सिर्फ कीबोर्ड इंस्टॉल करना है। तो ये यहाँ पे हमने मेंशन किया हुआ है, इसमें कंट्रोल सेंटर में जाएं और बल्कि ये भी हम करके देखते हैं, और फिर इसमें सिस्टम पे क्लिक करें ये, और फिर इसमें सेट सिस्टम लेआउट इस पर क्लिक करें, और फिर यहाँ पे ये प्लस पे क्लिक करें और स्क्रॉल ये करें काफ़ी सारा, तो नीचे ये उर्दू आपको नज़र आ जाएगी। ओपन कर लें और इसको अप्लाई कर दें। और एक और चीज़ जो यहाँ पे हार्ट कीज़ वो चेंज कर सकते हैं। अमूमन जो ज़्यादातर चलती है वो ये लेफ़्ट मतलब आल्ट और शिफ्ट, इसका मतलब यह है कि ये लेफ़्ट आल्ट प्रेस करें और राइट शिफ्ट, या विंडोज़ के अंदर भी गालिबन यही शॉर्टकट किया है, तो इसी को हम रहने देते हैं। आ, लेकिन अभी ये आइकन यहाँ पे नहीं आएगा। उसकी वजह भी हमने ये मेंशन की हुई है कि लॉग आउट और लॉग इन करेंगे तो ये फिर आपको यहाँ पे ये आइकन शो कर देगा। तो हम अभी लॉग आउट करते हैं और लॉग इन भी करते हैं और ये देखते भी अगर इस सिस्टम को शट डाउन करना है तो वो कैसे होगा। तो वो यही ये लॉग आउट जो लिखा हुआ है इसी के ऊपर क्लिक जब करेंगे तो ये आपको shut down, reboot, log out, ये सारी चीज़ें यहीं पे ये शो कर रहा है। तो मैं इसको ट्राई करता हूँ, लॉग आउट, लॉग आउट की जगह मुझे लगता है ब्लैक आउट हो गया है। चले यहाँ पे अब मुझे ये शो तो कुछ भी नहीं हो रहा अंदाजे से मैंने, चले मैं ऐसे करता हूँ कि इसको रीस्टार्ट कर देता हूँ।
तो वैसे ही एंटर प्रेस कर देते हैं फ़ौरन फ़ौरन, और उसी तरह ये लोड करेगा, साथ में चीज़ें मुख्तलिफ शो करेगा। और फिर इसने रेजोल्यूशन का वही मसला, लेकिन ठीक है अभी हम इसको चेंज नहीं करते क्योंकि हमारा जो मेन डेमोन्स्ट्रेशन का पर्पस था वो ये पूरा हो गया है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये पाकिस्तान का झंडा आ जाएगा, तो फिर आप जो भी टाइप करेंगे वो उर्दू में टाइप होगा। तो यही हमारा मकसद था कि, और आल्ट शिफ्ट के साथ भी आप ये स्विच कर सकते हैं। तो ये मैंने अभी क्लिक कर रहा था तो नहीं हो रहा था, तो अभी ये क्लिक से भी हो रहा है, लेकिन आल्ट शिफ्ट से ये स्विच कर रहा है। तो बहरहाल यहाँ पे ये हमारी डेमोन्स्ट्रेशन इन डिटेल पूरी हो गई है। ये गालिबन एक घंटे से ऊपर की वीडियो है। तो इसकी हमने जो मेहनत की है जो इस वीडियो के ऊपर, इसकी हमें वसूली आपसे ऐसे इस सूरत में हो सकती है कि आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और जितने आपको ग्रुप्स पता हैं फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जिधर भी दोस्त हैं आपको जानने वाले हैं, इनबॉक्स करें उनको, तो इस चीज़ से फ़ायदा उठाएं, क्योंकि ये Roshan operating system lite edition 2 जो हमने निकाला है ये फ्री है। इसे आप नेट से, हमारी साइट से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं, ख़ुद भी यूज़ करें। अपने पास जो पुराने सिस्टम आपने स्टोर में रख दिए हैं, बेकार हो गए हैं, Pentium 4 हैं या कोर टू डू हैं, RAM 1 GB या 2 GB कम है, तो उनको निकालें बाहर, या फिर मार्केट से सस्ता सा, बिल्कुल सस्ता तरीन जो सिस्टम मिलता है परचेज़ करें, उस पर ये इंस्टॉल करें और फ़ायदा उठाएं। तो यहाँ पे हम अपनी वीडियो को क्लोज़ करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। RoshanOS Lite को शुरू में गलती कर दी। Okay, let's keep the recording and RoshanOS Lite 2 को आप Pentium 4 256 MB RAM पर चला सकते हैं। क्या? यस जी बिल्कुल, आपने यहाँ पे छोड़ देनी चाहिए। अब हम्म, इसकी एडिटिंग करनी पड़ेगी। मैं हूं आमिर शहजाद, अटक शहर, पाकिस्तान से, आपके लिए RoshanOS 2 का रिव्यू के साथ हाजिर हूँ। ये तो बिल्कुल स्टार्टिंग गलत कर रहा हूँ मैं। जैसे यहाँ पर ये चीज़ें यहाँ पे करनी चाहिए। आमिर शहजाद नहीं, मुझे गड़बड़ कर दिया मैंने, यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। तो यहीं से हमें आगे मूव करना चाहिए। So I think this is the uh, last test video, and uh, I have checked all the things which I am going to uh, check, and so uh, let's do uh, the final revision, final revision test and uh, everything.
So here is another review. So uh, let's go back to the initial screen. This is the initial screen, and here is the desktop. Desktop is a very cool, simple one two three go like, and now now we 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 know how to use it. So uh, moves back to the uh, pause uh, 3 2 1. This is unpaused, and uh, I hope it's going uh, uh, very, very good. Let's do it the pause again, 3 2 unpause. So so now it is recording. I hope it is going to the good review, and uh, I'm intentionally increasing my voice, and now I'm going down gradually, slowly, slowly. This is the end.
तो एक दफ़ा फिर हम एक टेस्ट रिकॉर्डिंग करते हैं और जिसका बुनियादी मकसद ये है कि हमारी आवाज़ कैसी आएंगी और बहुत सी चीज़ें चेक करनी है, डेस्कटॉप देखना है वगैरह वगैरह। तो हम दूसरी स्क्रीन की तरफ देखते हैं और जिसमें हम डेस्कटॉप के ऊपर आ गए हैं और यहाँ पे हम मुख्तलिफ चीज़ें करेंगे वगैरह वगैरह वगैरह। तो सो हम फिर वापस अपनी ओरिजिनल चीज़ की तरफ आते हैं। Good bye.
Okay, let's do it another try. And this is the main screen. Now comes to the second screen, and here you can see the desktop. Desktop is cool, and there is start menu, and there are applications, task manager, and etc. So uh, this is going to be the very cool review of the distribution RoshanOS Lite 2. This is the second revision, and you uh, you might have seen the first revision initially, but that is the second release, and you can see the documentation. There is welcome doc, you can check it. Now I'm going back to the initial screen and now going back to the second screen. Now we are going to pause the video. So here it is, 3 2 1. So uh, here it goes, how we can pause and unpause the video. So far so good. So I'm going to the end with this video. 3 2 1.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वीडियो एक टेस्ट रिकॉर्डिंग है। इसमें हम RoshanOS Lite की इंस्टॉलेशन देखेंगे और साथ में हम ये चीज़ चेक करेंगे कि इसको हम नॉर्मली अपने कंप्यूटर पर किस तरह यूज़ कर सकते हैं Programming वगैरह के लिए और डॉक्यूमेंटेशन, वीडियो, audio editing वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें हम चेक करते हैं। चलते हैं डेस्कटॉप की तरफ। डेस्कटॉप पे आप देख सकते हैं कि नॉर्मल डेस्कटॉप है, नीचे बॉटम टास्क बार है, स्टार्ट मेन्यू बटन है और सारी चीज़ें एज़ यूजुअल हैं।
तो नेक्स्ट टाइम मूव करते हैं और टेस्ट रिकॉर्डिंग को ख़त्म करते हैं।